नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूँ आपके साथ डॉक्टर Karishma Kaushikk और आप सभी दर्शकों का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल को आप देख रहे हैं तो बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक कमेंट शेयर फॉलो करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं। और साथ ही साथ नए साल 2024 का आगमन बहुत ही जल्द होने वाला है और वहीं पर हम बात करेंगे मूलांक पाँच वालों की, यानी कि जिन जातकों ने जन्म लिया है किसी भी महीने की पाँच तारीख को, चौदह तारीख को या तेईस तारीख को, तो आप लोगों का मूलांक बन जाता है पाँच। दो हजार तेईस तो चला गया, अब देखते हैं कि 2024 कैसा रहने वाला है आप लोगों का, क्योंकि आप लोगों के लिए 2024 बहुत कुछ लेकर के आएगा। आपका खुद का नंबर बुध का है और शनि का आने वाला साल है। अगर अंक को देखते हैं हम तो दो बार रिपीटेशन में दो नंबर है, चंद्रमा का दो नंबर आ रहा है, साथ साथ राहु का चार नंबर आ रहा है और शनि का टोटल अंक बन के आठ बन रहा है। तो ये साल आप लोगों के लिए बहुत कुछ लेकर के आएगा। इनफैक्ट जितने भी अभी तक आपने इतने सालों से मेहनत करी है, आप ये मान लीजिए चाहे आप पिछले आठ साल से मेहनत कर रहे हो या नौ साल से मेहनत कर रहे हो, यानी कि मैं ये बात कर रही हूँ लगभग लगभग पिछले सात आठ साल पहले 2015 से 2015 से और अभी तक जो भी आपने मेहनत करी है और इसका फल आपको नहीं मिल रहा था या कुछ काम अगर अटके हुए थे, तो इस दौरान जितनी भी आपने मेहनत करी है इसका फल आपको इस साल मिलेगा। यानी कि ये साल आपको बहुत ज्यादा राहत देने वाला होगा। कहीं पर अप्स एंड डाउन्स आपने जरूर देखे होंगे इन सालों में, मगर ये साल आपको जो है कहीं ना कहीं चीजें बहुत अच्छी दिखाने वाला है, यानी कि चीजें बहुत बेहतर होंगी पहले से और जो आपके अधूरे अटके हुए कार्य थे वो पूरे होंगे। इतने लंबे कार्य जो पहले से ही नहीं हो पा रहे थे वो भी इस साल पूरे हो जाएँगे। तो ये आपके लिए चमत्कारी साल रहने वाला है। सबसे पहले तो बात ये है। मगर कार्य क्षेत्र में आपको मेहनत करने की जरूरत है, क्योंकि जितनी आप मेहनत करेंगे, शनि का नंबर है, उतना ही ज्यादा आपको कर्म का फल मिलेगा। यानी कि अगर आप मेहनत नहीं करते हैं या आपको लगता है कोई कार्य आप छोड़ दें किसी भी हाल पे, तो फिर आपको मुश्किल हो सकता है। इसके अलावा आप लोगों की आर्थिक स्थिति में भी बदलाव इस साल बहुत अच्छा आएगा। जिन लोगों का प्रॉपर्टी का कोई मुकदमा चल रहा था या आ, किसी भी तरह से संपत्ति प्राप्त नहीं हो रही थी, उन लोगों के लिए ये साल बहुत अच्छा रहेगा। आपको संपत्ति भी प्राप्त होगी। कहीं ना कहीं आप अपने लिए बहुत सारे कार्य जो है संपन्न कर पाएँगे। अगर वाहन लेने की सोच रहे थे या प्रॉपर्टी लेने की सोच रहे थे तो ये कार्य भी आपके पूरे हो सकते हैं। इसके अलावा इस साल में आर्थिक स्थिति को लेकर के आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होने वाला है। आ, मगर आप जो है धन को संभाल करके चलेगा, अनावश्यक धन खर्चा बिल्कुल नहीं करना है, इस चीज का ध्यान रख के आपको अवश्य चलना ही चलना है। वहीं पर आप लोगों के स्वास्थ्य को आपको ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि इतनी सारी चीजों को आप मैनेज करेंगे तो मानसिक तनाव बहुत ज्यादा हो सकता है, आराम ना करने के कारण स्वास्थ्य खराब हो सकता है, इसलिए कोशिश करें कि थोड़ा समय अपने स्वास्थ्य को भी दे करके चलें। वहीं पर जिन लोगों को सर दर्द से संबंधित परेशानी रहती है या नसों से संबंधित परेशानी रहती है, उन लोगों को इस साल खास तौर से अपने स्वास्थ्य का ध्यान देने की जरूरत है। अगर हम बात करें आप लोगों की रिलेशनशिप्स की, तो रिलेशनशिप बहुत अच्छी रहेगी। परिवार में किसी भी तरह से आपके जो संबंध पहले बिगड़ गए थे वो भी सुधर जाएंगे, मगर किसी पे ज्यादा से ज्यादा विश्वास करके नहीं चलना है, आपको इस चीज का ध्यान रखिएगा। जो स्टूडेंट्स हैं उन लोगों के लिए ये साल बहुत अच्छा रहेगा, स्पेशली वो स्टूडेंट्स जो किसी भी तरह से क्रिएटिव चीजों में लगे हुए थे या मीडिया में लगे हुए थे या बैंकिंग, सीए, टीचिंग जॉब में लगे थे, एजुकेशन से जुड़े हुए थे, उन लोगों के लिए ये साल बहुत अच्छा रह सकता है। जो स्टूडेंट्स आर्ट्स से जुड़े हुए हैं या क्रिएटिव आर्ट से जुड़े हुए हैं, उन लोगों के लिए ये साल बहुत अच्छा रहेगा। तो कहीं ना कहीं ये साल दे के बहुत कुछ जाएगा। इस साल में आपको हर एक दिन जो है नया लगेगा और बहुत अच्छे से आप इस साल को बिताएंगे। बट जो चीजें कुछ मैंने आपको सावधानियों में बोली हैं, किसी पर विश्वास करके नहीं चलना है, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रख के चलना है, धन का ध्यान रख के चलना है, इन चीजों का ध्यान रख के चलिए, ये साल बहुत ही ज्यादा आप लोगों का अच्छा जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ ये साल आपका मंगलमय रहे। इसी मनोकामना के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। अगली वीडियो में बात करेंगे मूलांक छह वालों की, तो देखना ना भूलिए हमारी अगली वीडियो। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय श्री राधे।